फ्रेंड्स, कैसे उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बेहतर और स्वस्थ होंगे। NEET 2022 के application form को आप लोग अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन स्टूडेंट्स थोड़ा सा यहाँ पर आपको पूरी तरह से कोड के बारे में बताऊंगा, किस प्रकार से कोड भरना है, 11 क्लास का डेटा में क्या फिलअप करना है, पूरा डिटेल में आपको यहाँ पर बताऊंगा, क्योंकि बहुत से बच्चे 11 क्लास में कंफ्यूज हो रहे हैं कि 11 में डेटा किस प्रकार भरना है, और साथ ही साथ एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ड्रॉपर स्टूडेंट्स और पूरा डिटेल application form को किस प्रकार से भरना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे जो बुलेटिन निकला है उसी से मैं आपको पूरी तरह से इस वीडियो में बताने की कोशिश कर रहा हूं। सो गाइस, वीडियो के साथ बने रहिए और जो हमारे न्यू व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है do subscribe your channel. और चलिए अब देखते हैं ऑन the screen कि आखिर किस प्रकार से हमें application form को भरना होगा ताकि हमारा फॉर्म रिजेक्ट ना हो।
क्वालिफिकेशन एंड क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन जो कोड है इसमें कोड नंबर वन भराएगा वो बच्चे जो क्लास ट्वेल्व में अभी एग्जामिनेशन दे रहे हैं या उनका रिजल्ट अभी इंतज़ार है, रिजल्ट अवेटेड में मौजूद होगा। अगर उनका रिजल्ट उनके हाथ पास नहीं होंगे तो वो कैंडिडेट जो है कोड जीरो वन फिलअप करेंगे। ठीक है, अपेयर के appearing the qualifying examination English, physics, chemistry, math, bio main subject to expect to passes exam required the percentage also is label apply appear in the competitive entrance examination. Code two वो बच्चे भरेंगे जो आप जो higher senior Indian school certificate examination में जो बच्चे इक्विवेलेंट ट्वेल्थ क्लास में पास कर गए हैं, यानी twelve year of the study last two years such compare physics, chemistry, biology, ये आप सभी बच्चों के लिए है जो आप पास आउट हो चुके हैं, यानी कि वो कोड जीरो टू फिलअप करेंगे। उसी तरह कोड थ्री जो है उन बच्चों के लिए है जो इंटरमीडिएट या pre degree examination in the science या इंडियन यूनिवर्सिटी या board other organise body of physics, chemistry, biology, botany, ये उन बच्चों के लिए है जो कोड थ्री फिलअप करेंगे। सबसे बड़ी बात यहाँ से इस तो आप सब भर लेंगे, लेकिन एक बड़ी बात जो आप सबको बहुत कंफ्यूज होते हैं, देखिए यहाँ जो थ्री इयर्स में जैसे बीएससी वगैरह में एडमिशन ले लिए हैं तो उनके लिए कोड फाइव है, लेकिन यहाँ मैं अब बताना चाहूँगा ये सब तो आप फिलअप कर लेंगे ही, लेकिन अगर आपको कोई डाउट हो तो वो कमेंट्स भी कर लीजिएगा। लेकिन आपको पूरी तरह से यहाँ पर बच्चे बहुत कंफ्यूज हैं कि क्लास 11 का जो डेटा है में वो क्या फिलअप करें, ठीक है, क्योंकि बहुत से स्टेट क्या होते हैं कि 11 का मार्कशीट नहीं देते हैं या उनके परसेंटेज को काउंट भी नहीं करते। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको application form के पास वाला पेज में ले जाता हूँ और वहाँ से मैं आपको बताता हूँ एक एक चीज़ कि किस प्रकार के आपको भरना है। एक चीज़ और है यहाँ पर जो काफ़ी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है वो है कि ऑनलाइन पेमेंट करना है, और दूसरी बात यहाँ पर कि फ़ोटो के साइज जो होगा टेन के बी से दो सौ के बी के बीच ही होगा। सिग्नेचर में अगर बात करेंगे जीपीजी में कीजिएगा, ठीक है, डेट ऑफ कैंडिडेट फोटोग्राफ में, और एक दूसरी बात यहाँ से मैं बात कहूँगा कि यहाँ पर जो बच्चों का है फिंगरप्रिंट जो है, थंब इम्प्रेस है, उसका साइज टेन के से तो मतलब टेन के बी से लेकर टू हंड्रेड के बी जी पी जी में होगा। सिग्नेचर फोर के बी से लेकर थर्टी के बी के बीच होगा। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और जैसे ही आप वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करना शुरू करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे, वहाँ एलिमेंट्री खुलेगी पहले फॉर्म, इसमें ओके कीजिएगा, ठीक है, कंफर्मेशन पेज पे। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए फादर नेम, पिता नेम, माता नेम और अभ्यर्थी का जन्म तिथि, लिंग, जेंडर, पहचान का पत्र। देखिए यहाँ पहचान के प्रकार बोल रहा है, यानी आइडेंटिटी टाइप्स, चाहे आपका कुछ भी हो सकता है, आधार का हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस होता है, जो भी है वो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिएगा। गवर्नमेंट का जो भी है, फोटो युक्त होना बहुत ज़रूरी है और वो आइडेंटिफिकेशन नंबर, उसका सीरियल नंबर आप यहाँ पर भर देंगे। आप एड्रेस जिस जगह पर आप रहते हैं, एक एड्रेस तो वो एड्रेस हुआ जहाँ आपका मकान रेसिडेंशियल है, यानी आप जहाँ पर मौजूद आपका घर है, और पढ़ने अगर आए हैं, अगर आप लेटर वहाँ मंगाना चाहते हैं तो वो आपका क्रॉसपॉन्डिंग एड्रेस में वो लिखा जाएगा। परमानेंट एड्रेस चाहिए तो आप दोनों सेम ही रख दें तो ज़्यादा बेटर है। यहाँ आईडी पासवर्ड लेके आप आगे बढ़ जाइए। फिर जैसे कीजिएगा यहाँ पर एक पेज खुल जाएगा जिस पेज में रजिस्ट्रेशन डिटेल आएगा। मेरे को इन्फॉर्मेशन कंप्लीट हो गया, लेकिन अभी फ़ी पेमेंट बाकी है। जैसे आगे बढ़िएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर से अब आपको क्या करना होगा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आगे सब फिलअप करके जब आइएगा, सबमिट करिएगा, सेव करके आगे बढ़िएगा, तो यहाँ पर जो है आप जो है पहला शहर का चॉइस, दूसरा शहर का चॉइस, तीसरा चॉइस भरिएगा, सेंटर चॉइस। उस उसके बाद जो है यहाँ पर आ जाता है क्लास टेन का क्वालिफिकेशन डिटेल, ठीक है। वहाँ तो आप फिलअप जरूर कर लीजिएगा, लेकिन सवाल यहाँ पर एलेवन क्लास में आइएगा। देखिए एलेवन में क्या कीजिएगा, सारे चीज़ तो आप फिलअप जब कीजिएगा तो यहाँ पर एक परीक्षा मोड दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर परीक्षा मोड को जब सेलेक्ट कीजिएगा तो वहाँ पास या फेल या not available available है, ठीक है। तो आप उसको not available को सिलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सा ऐसे अगर आप नहीं दे पाइएगा, जैसे आपका रोल नंबर चाहिए या फिर स्कूलिंग के स्थान कहाँ है वो है, कुछ डेटा अगर आपका इलेवन का मिसिंग अगर होगा तो ये नहीं लेगा। इस बार क्या हो रहा है, not capable आप कर दीजिए तो वो सबमिट हो जा रहा है। यहाँ ट्वेल्व का डिटेल लिख दीजिएगा। इस तरह से आप फॉर्म को सबमिट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ साइज है, बायां हाथ का और दाएं हाथ की उंगलियों का निशान, हस्ताक्षर, पास पोस्ट कार्ड साइड का फोटो, पर्सनल डिसेबिलिटी अगर है तो वो दीजिएगा। सारा डिटेल देते हुए आप यहाँ फिलअप करके सबमिट जब फाइनल कीजिएगा तो उसके बाद आपको जब पेमेंट खुलेगा, पेमेंट माफ करने के बाद फिर फाइनल पेज आपका इस तरह से खुल जाएगा। सो गाइस, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा और भी बड़ी अपडेट मैं धीरे धीरे इसमें देता रहूँगा, किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म भरना और सारी चीज़ अपडेट दूंगा। जय हिंद, जय भारत।